Welcome back friends, my name is Mohammad Kamran. आज हम लोग Karma by Khushwant Singh का Part-3 पढ़ेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। Let's start. The arrival of the train did not disturb Sir Mohan Lal's sang froid. Train की आने की वजह से सर मोहन लाल का सुकून ख़राब नहीं हुआ, सर मोहन लाल की शांति भंग नहीं हुई। He continued to sip his scotch and ordered the bearer to tell him when he had moved the luggage to a first class compartment. वो स्कॉच की चुस्की लेता रहा और उसने कुली को फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में उसका सामान रखने के बाद उसे बताने का हुक्म दिया। Excitement, bustle and hurry were exhibitions of bad breeding and Sir Mohan was eminently well bred. घबराहट, हड़बड़ाहट और जल्दबाजी ये सब ख़राब परवरिश की निशानियाँ थी और सर मोहन लाल यकीनन एक अच्छी परवरिश का इंसान था। He wanted everything tickety boo and orderly. वो हर चीज़ अच्छा, ठीक और ढंग का पसंद करता था। In his 5 years abroad, Sir Mohan had acquired the manners and attitudes of the upper classes. उसके 5 साल विदेश में रहने की वजह से सर मोहन ऊंची जाति के लोगों के तौर तरीके, सर मोहन ऊंची जाति के लोगों के चाल चलन सीख गया था। He rarely spoke Hindustani. Sir Mohan हिंदुस्तानी भाषा, हिंदुस्तानी ज़बान बहुत कम ही बोलता था। When he did, it was like an Englishman's, only the very necessary words and properly anglicized. और जब कभी सर मोहन लाल हिंदुस्तानी भाषा बोलता था, वो बिल्कुल अंग्रेज़ की तरह बोलता था। वो सिर्फ ज़रूरी वर्ड्स ही बोलता था और जो भी हिंदुस्तानी भाषा के वर्ड्स वो बोलता था वो उनको इंग्लिश स्टाइल में बोलता था, अंग्रेज़ी की तरह बोलता था। But he fancied his English finished and refined at no less a place than the University of Oxford. लेकिन सर मोहन ने अपनी इंग्लिश को संवारा था, उसको बेहतर बनाया था ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कमतर किसी जगह पे जा कर के नहीं। यानी सर मोहन लाल ने अपनी इंग्लिश को संवारा था, उसको बेहतर बनाया था ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जा कर के। He was fond of conversation and like a cultured Englishman he could talk on almost any subject, books, politics, people. वो बातचीत करने का शौकीन था और एक तहजीब याफ्ता अंग्रेज़ की तरह, एक सभ्य अंग्रेज़ की तरह वो तकरीबन हर विषय पे, हर मौजू पे बात कर सकता था। किताबों के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में, लोगों के बारे में, वो हर विषय पे, हर मौजू पे बात कर सकता था। How frequently had he heard English people say that he spoke like an Englishman? उसने कई दफ़ा अंग्रेज़ों को यह कहते हुए सुना था कि वो बिल्कुल अंग्रेज़ की तरह बोलता है।
Sir Mohan wondered if he would be travelling alone. Sir Mohan ने सोचा, सर मोहन को हैरानी हुई, उसको अचंभा हुआ कि क्या वो उस कंपार्टमेंट में अकेला ही सफ़र करेगा। It was a cantonment and some English officers might be on the train. वो जो इलाका था वो एक कैंटनमेंट था, यानी कि वहाँ पे सिपाहियों की छावनी थी, तो जिसकी वजह से उस कंपार्टमेंट में कुछ इंग्लिश ऑफिसर्स के होने की उम्मीद थी। His heart warmed at the prospect of an impressive conversation. तो एक इम्प्रेसिव बातचीत की उम्मीद पे सर मोहन लाल का दिल खुश हो गया। He never showed any sign of eagerness to talk to the English as most Indians did. Sir Mohan Lal कभी अंग्रेज़ों से बातचीत करने की इच्छा, अंग्रेज़ों से बातचीत करने की ख्वाहिश जाहिर नहीं करता था, जैसा कि उस वक्त के ज़्यादातर भारतीय लोग करते थे। Nor was he loud, aggressive and opinionated like them. और मिस्टर मोहनलाल दूसरे भारतीयों की तरह ऊंची आवाज़ में बात नहीं करता था, वो गुस्से वाला नहीं था और वो ज़िद्दी भी नहीं था। He went about his business with an expressionless matter of factness. इधर उधर ध्यान दिए बिना वो अपने काम में लगा रहता था। He would retire to his corner by the window and get out a copy of the Times. वो खिड़की के पास अपने कोने में बैठ जाता था और द टाइम्स न्यूज़पेपर की एक कॉपी निकाल लेता था। He would fold it in a way in which the name of the paper was visible to others while he did the crossword puzzle. वो न्यूज़पेपर को इस तरह से मोड़ता था कि उसका नाम दूसरों को दिखाई दे सके, जबकि वो न्यूज़पेपर में क्रॉसवर्ड पजल सॉल्व करता था। The Times always attracted attention. The Times newspaper हमेशा लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींचता था। Someone would like to borrow it when he put it aside with a gesture signifying I have finished with it. और जब मिस्टर मोहनलाल इस अंदाज से न्यूज़पेपर को रखता था कि मैंने इसे पूरा पढ़ लिया है, तो कोई ना कोई उससे न्यूज़पेपर को पढ़ने के लिए मांगता था। Perhaps someone would recognize his balliol tie which he always wore while travelling. शायद कोई ना कोई उसकी बैलियोल टाई को पहचान लेता जिसे वो हमेशा सफ़र के वक्त पहनता था। यानी मिस्टर मोहनलाल दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए हमेशा सफ़र के वक्त अपनी बैलियोल टाई को पहनता था। That would open a vista leading to a fairy land of Oxford colleges, masters, dons, tutors, boat races and rugger matches. और उसकी जो बैलियोल टाई थी वो ऑक्सफोर्ड कॉलेज का नज़ारा लोगों को दिखाती थी। वहाँ के मास्टर्स, डॉन्स, डॉन्स यानी टीचर्स, ट्यूटर्स, बोट रेसेस और रगर मैचेस यानी रग्बी मैचेस का नज़ारा उसकी बैलियोल टाई लोगों को दिखाती थी।
रग्बी मैच क्या होता है आप लोग मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए। If both the Times and the tie failed, Sir Mohan would कोई है his bearer to get the scotch out. और अगर द टाइम्स न्यूज़पेपर और उसकी बैलियोल टाई दोनों दूसरों को इम्प्रेस करने में नाकाम हो जाते तो सर मोहन लाल स्कॉच निकालने के लिए अपने वेटर को आवाज़ देता था, कोई है? Whisky never failed with Englishmen. Whisky कभी अंग्रेज़ों के बीच में नाकाम नहीं होती थी, यानी विस्की से हमेशा अंग्रेज़ लोग इम्प्रेस हुआ करते थे। Then followed Sir Mohan's handsome gold cigarette case filled with English cigarettes. फिर सर मोहन के खूबसूरत सोने के सिगरेट केस की बारी आती थी, यानी सर मोहन लाल उसके बाद दूसरों को दिखाने के लिए, उनको इम्प्रेस करने के लिए अपना खूबसूरत सोने का सिगरेट केस निकालता था जो इंग्लिश सिगरेट से भरा हुआ रहता था। English cigarettes in India, Sir Mohan के पास इंग्लिश सिगरेट देख करके लोग सोचते थे कि भारत में English cigarette, how on earth did he get them, उसके पास कहाँ से आया, लोग ऐसा सोचते थे। श्योर ही डिडंट माइंड। और सर मोहन के पास इंग्लिश सिगरेट देख करके जब लोगों के मन में ख्याल आता था कि हम उससे सिगरेट मांगे, तो लोग सोचते थे कि अगर हम उससे मांगेंगे तो वो बुरा नहीं मानेगा। And Sir Mohan's understanding smile, of course he didn't. और अगर सर मोहन लाल से कोई सिगरेट मांगता था तो वो समझदारी से मुस्कुरा देता था और वो बुरा नहीं मानता था। But could he use the Englishman as a medium to commune with his dear old England? लेकिन क्या सर मोहन लाल अपने प्यारे पुराने इंग्लैंड से रिश्ता जोड़ने के लिए अंग्रेज़ों को माध्यम बना सकता था, अंग्रेज़ों को ज़रिया बना सकता था? Those 5 years of grey backs and gowns, of sports blazers and mixed doubles, of dinners at the Inns of Court and nights at Piccadilly. बोल रहा है कि ग्रे बैक्स और गाउन्स के उसके वो 5 साल, स्पोर्ट्स ब्लेजर्स और मिक्स्ड डबल्स के उसके वो 5 साल। आप लोग जानते हैं कि मिक्स्ड डबल्स टेनिस का गेम होता है। और बोल रहा है कि इंस ऑफ कोर्ट के डिनर्स और पिकाडिली की रातों के वो 5 साल, तो क्या उन लंदन में बिताए गए उसके उन 5 सालों से रिश्ता जोड़ने के लिए सर मोहन लाल अंग्रेज़ों को माध्यम बना सकता था, अंग्रेज़ों को ज़रिया बना सकता था? इंस ऑफ कोर्ट लंदन में बैरिस्टर्स यानी लॉयर्स का एसोसिएशन है और पिकाडिली लंदन में एक रोड का नाम है। 5 years of a crowded glorious life, भीड़ भाड़ वाली शानदार ज़िंदगी के 5 साल। बोल रहा है कि सर मोहन लाल के लंदन में गुजारे हुए उसके भीड़ भाड़ वाली शानदार ज़िंदगी के वो 5 साल worth far more than the 45 in India with his dirty vulgar countrymen, with sordid details of the road to success, of nocturnal visits to the upper story and obese old Lakshmi, smelling of sweat and raw onions. यहाँ पे यानी भारत में यहाँ के गंदे गलीज़ लोगों के साथ कामयाबी की गंदी तफसील के साथ उसके घर की ऊपरी मंजिल में उसका रात को वो जाना और मोटी बूढ़ी लक्ष्मी के साथ पसीने और कच्चे प्यास की महक के साथ उसके यहाँ पे यानी भारत में गुजारे गए 45 साल से कहीं ज़्यादा कीमती थे उसके लंदन में भीड़ भाड़ वाली शानदार ज़िंदगी के वो 5 साल। ऐसा सर मोहन लाल सोचता था। इस प्रोज़ का लास्ट पार्ट मैं एक दो दिन में अपलोड कर दूंगा, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग चेक कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।